आप सभी फ्रूट्स तो खाते ही होंगे और आपने कई तरह के फ्रूट्स पर अलग अलग तरह के stickers भी लगे हुए देखे होंगे। लेकिन क्या आपको पता है यह stickers किस लिए लगे लगाए जाते हैं? इन stickers में फ्रूट्स की क्वालिटी, उनकी मैन्युफैक्चर डेट, उनकी एक्सपायरी डेट और उनकी एमआरपी के साथ साथ एक पीएलयू कोड भी होता है। यह पीएलयू कोड हम सब लोगों के लिए यानी कि आम जनता के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि हम इससे यह पता कर सकते हैं कि फल रासायनिक वाला है या फिर नेचुरल उगा हुआ है। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि ये अलग अलग तरह के पीएलयू कोड का क्या मतलब है। अगर किसी फल के स्टिकर पर पीएलयू कोड की डिजिट्स फाइव हों और वह नाइन से स्टार्ट हो रही हो तो वह फल नेचुरली उगाया गया है और उसमें किसी भी तरह की केमिकली छेड़छाड़ नहीं करी गई है। अगर स्टिकर पर फाइव डिजिट का नंबर हो और वह एट से स्टार्ट हो रहा हो तो यह समझा जाता है कि उस फल के अंदर थोड़ी बहुत केमिकल छेड़छाड़ करी गई है। अगर पीएलयू कोड की संख्या चार है यानी कि वह फोर डिजिट नंबर है, वह पूरी तरीके से रासायनिकों से बना है, इसीलिए वह और फलों के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा सस्ता आता है। लेकिन ये हमारी सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि इसे खाने से हमें कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी भी हो सकती है। दोस्तों, जब भी आप फल लेने जाते हैं तो आप इन stickers पर हमेशा गौर करें। तो दोस्तों, अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ यह वीडियो शेयर भी कर दीजिए।